क्या दोस्तों आप भी ek mobile me do facebook के एप्लीकेशन यूज़ करना चाहते हो? क्या आपको पता नहीं है कि ek mobile me do facebook के एप्लीकेशन कैसे यूज़ किए जाते हैं? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे ek mobile me do facebook के एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं।
लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए आते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना, ताकि हम जो भी वीडियोस डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत मिल सके।
दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हैं हमारे mobile में सिर्फ एक ही facebook का एप्लीकेशन है, ठीक है। अभी हम आपके सामने यहाँ पर दूसरा facebook का एप्लीकेशन लाकर दिखाएंगे। दोस्तों दूसरा facebook का एप्लीकेशन यहाँ पर लाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल से आपको अपने mobile phone की सेटिंग ओपन कर देनी है। mobile phone की सेटिंग ओपन करने के बाद इधर थोड़ा आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको इधर एक ऑप्शन मिलेगा एप्लीकेशन एंड परमिशन का, तो आपको सिंपल से एप्लीकेशन एंड परमिशन पे क्लिक कर देना है। एप्लीकेशन एंड परमिशन पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और इधर आपको थर्ड ऑप्शन मिलेगा ऐप क्लोन का। अगर दोस्तों आपको ऐप क्लोन का ऑप्शन नहीं मिलता है तो आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद ऊपर आपको सर्च का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सिंपल से सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपको इधर टाइप करना है ऐप क्लोन, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने ऐप क्लोन टाइप कर दिया है। ऐप क्लोन टाइप करने के बाद नीचे आपका ऐप क्लोन का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको सिंपल से इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ऐप क्लोन के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और दोस्तों इधर आपको थर्ड नंबर पर facebook का एप्लीकेशन मिलेगा, तो आपको सिंपल से इसके आगे वाले बटन को इनेबल कर देना है। इसे इनेबल करने के लिए सिंपल से इसके आगे वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके आगे वाले बटन पे क्लिक कर देने के बाद अभी आपके mobile में दूसरा facebook का एप्लीकेशन आ चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ से बैक आ जाएंगे, पूरी तरह से बैक आ जाएंगे। पूरी तरह से बैक आने के बाद दोस्तों अभी हम यहाँ पर चेक करेंगे, ठीक है। तो ये रहा हमारा दूसरा facebook का एप्लीकेशन, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप दो facebook के एप्लीकेशन को ला सकते हैं अपने phone में।